विद्यार्थियों, आज के अध्ययन की शुरुआत प्रेरक कथन से करते हैं। यह कथन आपको समर्पित है। खोल दो पंख मेरे, खोल दो पंख मेरे, अभी और उड़ान बाकी है। ज़मीं नहीं है मंजिल मेरी, ज़मीं नहीं है मंजिल मेरी, अभी तो पूरा आसमान बाकी है। लहरों की खामोशी को, लहरों की खामोशी को समंदर की बेबसी न समझो, लहरों की खामोशी को समंदर की बेबसी न समझो, जितनी गहराई अंदर है बाहर उतना तूफान बाकी है। विद्यार्थियों, इस अध्ययन के तूफान को बनाए रखना और मेरे साथ आगे बढ़ते रहना। विद्यार्थियों, हम भारतीय इतिहास के स्वर्णिम पृष्ठों का अध्ययन कर रहे हैं। उसी क्रम में हम आज दक्षिण भारत के एक महत्वपूर्ण राजवंश चोल राजवंश का अध्ययन करेंगे। चोल राज्य आधुनिक कावेरी नदी घाटी, कोरोमंडल, तिरुचिरापल्ली एवं तंजोर तक विस्तृत था। साक्ष्यों के आधार पर माना जाता है कि इनकी पहली राजधानी उत्तरी मनलूर थी। कालांतर में उरेयूर तथा तंजावुर चोलों की राजधानी बनी। चोलों का शासकीय चिन्ह बाघ था। प्रश्नों के माध्यम से हम चोल राजवंश के बारे में अध्ययन को आगे बढ़ाएंगे। आज का हमारा पहला प्रश्न, चोलों के विषय में प्रथम जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? उत्तर, चोलों के विषय में प्रथम जानकारी पाणिनिकृत अष्टाध्यायी से प्राप्त होती है। प्रश्न नंबर दो, चोलों के विषय में जानकारी के स्रोत कौन-कौन से हैं? उत्तर, महाभारत, संगम साहित्य, कात्यायन कृत वार्तिक के माध्यम से हम चोलों के विषय में जानकारी प्राप्त करते हैं। अगला प्रश्न, चोलों की प्रथम राजधानी कौन सी थी? उत्तर, चोलों की प्रथम राजधानी उत्तरी मनलूर थी। अगला प्रश्न, चोलों का शासकीय चिन्ह क्या था? उत्तर, चोलों का शासकीय चिन्ह बाघ था। चोल राजवंश का प्रथम शासक कौन था? उत्तर, चोल राजवंश का प्रथम शासक उर्रव पहरे इलन जेत चेन्नी था। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न, प्रारंभिक चोल शासकों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण शासक कौन है? उत्तर, प्रारंभिक चोल शासकों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण चोल शासक करिकाल है। इसे जले हुए पैरों वाला भी कहा गया है। प्रश्न नंबर सात, करिकाल ने कावेरी नदी के मुहाने पर कौन सा नगर बसाया? उत्तर, करिकाल ने कावेरी नदी के मुहाने पर पुहारपत्तन, जिसे कावेरीपट्टनम भी कहते हैं, नगर बसाया। अगला प्रश्न, करिकाल ने किस नगर को अपनी राजधानी बनाया था? उत्तर, करिकाल ने उरैयूर नगर को अपनी राजधानी बनाया था। प्रश्नों की श्रृंखला में अगला प्रश्न, चोल साम्राज्य का द्वितीय संस्थापक किसे कहा जाता है? उत्तर, चोल साम्राज्य का द्वितीय संस्थापक विजयालय को कहा जाता है।
प्रश्न नंबर 10, विजयालय का शासनकाल बताइए। उत्तर, विजयालय का शासनकाल 850 ईस्वी से 871 ईस्वी तक था। प्रश्न नंबर 11, विजयालय के पश्चात चोल साम्राज्य का शासक कौन बना? उत्तर, विजयालय के पश्चात विजयालय का पुत्र एवं उत्तराधिकारी आदित्य प्रथम लगभग 871 ईस्वी में चोल राज सिंहासन पर बैठा। आदित्य प्रथम का शासनकाल 871 ईस्वी से 907 ईस्वी तक माना जाता है। प्रश्न नंबर 12, आदित्य प्रथम ने पल्लव राज्य पर अधिकार किस प्रकार किया? उत्तर, आदित्य प्रथम ने अपने साम्राज्य विस्तारवादी आकांक्षा को पूरा करने के लिए पल्लव नरेश अपराजित को पराजित कर उसकी हत्या करके पल्लव राज्य पर अपना अधिकार स्थापित किया। प्रश्न नंबर 13, आदित्य प्रथम के पश्चात चोल शासक कौन बना? उत्तर, आदित्य प्रथम के पश्चात परांतक प्रथम चोल राज्य का शासक बना। प्रश्न नंबर 14, परांतक प्रथम ने कौन सी उपाधि धारण की? उत्तर, पांड्य नरेश राजसिंह द्वितीय को परास्त कर पांड्यों की राजधानी मदुरा पर अधिकार कर परांतक प्रथम ने मदुरैकोंड की उपाधि धारण की। प्रश्न नंबर 15, राजराज प्रथम कब चोल शासक बना? उत्तर, राजराज प्रथम नौ सौ पिचासी ईस्वी में चोल शासक बना। राजराज प्रथम का शासनकाल नौ सौ पिचासी ईस्वी से 1014 ईस्वी तक माना जाता है। प्रश्न नंबर 16, राजराज प्रथम एक प्रतापी शासक माना जाता है, स्पष्ट कीजिए। उत्तर, राजराज प्रथम के शासन के 30 वर्ष चोल साम्राज्य के सर्वाधिक गौरवशाली वर्ष थे। यहाँ पर 30 वर्षों से तात्पर्य नौ सौ पिचासी ईस्वी से लेकर 1014 ईस्वी के समय से माना जाता है। इसने अपने पितामह परांतक प्रथम की लोह एवं रक्त की नीति का पालन करते हुए राजराज की उपाधि धारण की। राजराज प्रथम ने अपने शासन के 90 वर्ष में सामरिक अभियान प्रारंभ किया। इस अभियान के दौरान दक्षिण के पांड्यों व चेर, पश्चिमी गंगों, उत्तर में कलिंग तक व उत्तरी श्रीलंका, मालदीव आदि क्षेत्रों को पर विजय प्राप्त की। प्रश्न नंबर 17, राजराज प्रथम का श्रीलंका अभियान बताइए। उत्तर, राजराज प्रथम ने श्रीलंका के शासक महेंद्र पंचम पर आक्रमण कर उसकी राजधानी ANURADHAPURM को बुरी तरह नष्ट कर दिया। इस अभियान में राजराज ने अपने द्वारा जीते गए प्रदेशों का नाम मामुंडी चोल मंडलम रखा एवं पोलोनरुआ को उसकी राजधानी बनाई। पोलोनरुआ का नया नाम जननाथ मंगलम रखा। जैसा कि आप श्रीलंका के नक्शे में भी देख रहे हैं, ANURADHAPUR व पोलोनरुआ दो महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं।
प्रश्न नंबर अठारह, राजराज प्रथम ने तंजोर में कौन सा मंदिर बनवाया? उत्तर, राजराज प्रथम ने तंजोर में राजराजेश्वर का मंदिर बनवाया। प्रश्न नंबर उन्नीस, राजेंद्र प्रथम चोल साम्राज्य का शासक कब बना? उत्तर, राजराज प्रथम का पुत्र एवं उत्तराधिकारी राजेंद्र प्रथम एक हजार चौदह ईस्वी में चोल सिंहासन पर बैठा। उसका शासनकाल एक हजार चौदह ईस्वी से एक हजार चौवालीस ईस्वी तक माना जाता है। प्रश्न नंबर बीस, राजेंद्र प्रथम के बारे में जानकारी के स्रोत बताइए। उत्तर, राजेंद्र प्रथम के बारे में हमें जानकारी तिरुवालंगाडु एवं करंदई अभिलेखों से प्राप्त होती है। ये दोनों अभिलेख बहुत महत्वपूर्ण हैं जिनसे हमें चोल राजवंश के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। प्रश्न नंबर इक्कीस, राजेंद्र प्रथम का श्रीलंका अभियान बताइए। उत्तर, छात्रों उत्तर से पहले मैं आपको जानकारी दे देता हूं कि राजेंद्र प्रथम के पिताजी राजराज प्रथम ने उत्तरी श्रीलंका पर अधिकार कर लिया था, जैसा कि अभी हमने पूर्व के प्रश्नों में अध्ययन किया है। अब इस प्रश्न के माध्यम से हम राजेंद्र प्रथम के बारे में भी पढ़ेंगे कि उन्होंने श्रीलंका पर किस प्रकार विजय प्राप्त की। तो हमारा उत्तर, लगभग एक हज़ार सत्रह ईस्वी में सिंहल वर्तमान श्रीलंका राज्य के विरुद्ध राजेंद्र प्रथम ने अभियान किया और वहां के शासक महेंद्र पंचम को परास्त कर संपूर्ण सिंहल राज्य पर अर्थात वर्तमान के संपूर्ण श्रीलंका को अपने अधिकार में कर लिया। प्रश्न नंबर बाईस, गंगा घाटी के अभियान की सफलता पर राजेंद्र प्रथम ने कौन सी उपाधि धारण की? उत्तर, गंगे कौन चोल की उपाधि धारण की। प्रश्न नंबर तेईस, गंगा घाटी के अभियान की सफलता पर राजेंद्र प्रथम ने किसे अपनी नई राजधानी बनाया? उत्तर, गंगा घाटी के अभियान की सफलता पर राजेंद्र प्रथम ने कावेरी नदी के तट पर गंगे कोंड चोलपुरम नामक नए नगर की स्थापना कर उसे अपनी नई राजधानी बनाया। प्रश्न नंबर चौबीस, राजेंद्र प्रथम द्वारा सिंचाई हेतु किस तालाब का निर्माण किया गया? उत्तर, राजेंद्र प्रथम द्वारा सिंचाई हेतु चोल गंगम नामक तालाब की स्थापना की गई। अगला प्रश्न, किस चोल शासक की नौसेना शक्तिशाली थी? उत्तर, चोल शासक राजेंद्र प्रथम की नौसेना को सर्वाधिक शक्तिशाली माना जाता है। प्रश्न नंबर छब्बीस, राजेंद्र प्रथम ने अपनी नौसेना द्वारा कौन से प्रदेश विजित किए? उत्तर, राजेंद्र प्रथम ने श्री विजय, श्री विजय से तात्पर्य शैलेंद्र राज्य से है, के शासक विजयतुंग वर्मन को पराजित कर जावा, सुमात्रा एवं मलाया प्रायद्वीपों पर अधिकार कर लिया। उसकी नौसेना ने सिंहल द्वीप वर्तमान के श्रीलंका पर भी पूरा अधिकार कर लिया था। अगला प्रश्न, राजेंद्र प्रथम के बाद चोल साम्राज्य का शासक कौन बना? उत्तर, राजेंद्र प्रथम के बाद उसका पुत्र राजाधिराज प्रथम एक हजार चौवालीस ईस्वी में चोल राजगद्दी पर बैठा। प्रश्न नंबर अट्ठाईस, चोल लेखों में करों को हटाने वाला शासक किसे कहा गया है?
उत्तर, चोल लेखों में करों को हटाने वाला शासक कुलोतुंग प्रथम को कहा गया है। प्रश्न नंबर उनतीस, चोल वंश का अंतिम शासक किसे माना जाता है? उत्तर, चोल वंश का अंतिम शासक राजेंद्र तृतीय को माना जाता है, जिसका शासनकाल 1250 से बारह सौ उनासी ईस्वी तक माना जाता है। विद्यार्थियों, आज हमने चोल साम्राज्य के संस्थापकों के बारे में अध्ययन किया है। अगली कड़ी में हम चोल प्रशासन व चोल कला का अध्ययन करेंगे। आज के अध्ययन के पश्चात आप अपने ज्ञान की परीक्षा डिस्क्रिप्शन व कमेंट सेक्शन में उपलब्ध टेस्ट लिंक के द्वारा भी कर सकते हैं। अगले अध्ययन में शीघ्र मिलेंगे। धन्यवाद।